गुड मॉर्निंग बच्चों, आज मैं आप लोगों को हिंदी व्याकरण में वाक्य विचार बताऊँगी, वाक्य क्या होता है। क्लास शुरू करने से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। वाक्य होता क्या है? वाक्य किसी भी व्यवस्थित सब समूह से जब किसी चीज़ का मतलब प्रकट हो, यानी कोई चीज़ एकदम वो हमें हमारे सामने क्लियर प्रकट हो जाए, उसी को वाक्य कहते हैं। यानी जिस व्यवस्थित सब समूह से किसी चीज़ का मतलब प्रकट होता है, उसे हम लोग क्या कहेंगे? वाक्य कहेंगे। जैसे कुत्ता और बिल्ली आपस में लड़ रहे हैं तो इससे हमें पता चल रहा है कि कुत्ता बिल्ली लड़ रहे हैं, हाथी लाइन से चल रही है, यानी एक दूसरे के पीछे चल रही हैं। तो ये एक दूसरे के पीछे चल रहे हैं, इसका मतलब हमें पता है कि एक दूसरे के पीछे ही चल रही हैं। अगर हम ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे तो कोई भी पाठ हमें आराम से याद हो जाएगा। तो ये भी, इसका भी मतलब क्लियर है कि ये ध्यानपूर्वक पढ़ने से हमें पाठ याद हो जाएगा। इस चैप्टर, ये जो वाक्य विचार, इसको मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, ठीक है। तो ये पहला पार्ट आप लोग को पढ़ा रहे हैं। अब वाक्य क्या होता है ये तो आप समझ गए। अब वाक्य के अंग, वाक्य के दो अंग होते हैं। पहला होता है उद्देश्य, दूसरा होता है विधेय, जिसको इंग्लिश में सब्जेक्ट और प्रेडिकेट बोलते हैं, ठीक है। तो उद्देश्य क्या होता है? जो वाक्य होता है जिसके विषय में हम लोग कुछ कहते हैं, जिसके विषय में हम लोग कुछ कहते हैं वही उद्देश्य होता है। जैसे कि मोहन विद्यालय में शिक्षक है, तो कौन विद्यालय में शिक्षक है? तो मोहन। मोहन जो है इसमें उद्देश्य हो जाएगा, ठीक है। दूसरा होता है विधेय। विधेय वाक्य में उद्देश्य के विषय में जो कुछ कहा जाता है, जब वाक्य कोई सेंटेंस बनता है तो उसमें उद्देश्य के विषय में जो कहा जाता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? विधेय कहते हैं। जैसे हम कहेंगे इसमें दिया है मोहन विद्यालय में शिक्षक है, ठीक है। मोहन विद्यालय में शिक्षक है तो मोहन जो हो गया क्या हो गया? उद्देश्य हो गया। अब विद्यालय में शिक्षक है, कौन शिक्षक है? तो मोहन जो है उद्देश्य हुआ है। अब विद्यालय में शिक्षक है जो, ये क्या हो जाएगा? हमारा विधेय हो जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। जय हिंद।